हेलो, जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से। साथियों, पिछले मेरे ACP संबंधी वीडियोज़ में कुछ साथियों के कमेंट आ रहे हैं कि सर ACP फॉर्म ऑनलाइन करने के पश्चात या फाइनल सबमिट करने के पश्चात जो फॉर्म के ऊपर print ऑप्शन आ रहा है उससे ACP के आवेदन का print नहीं आ रहा है। तो साथियों, उसी का solution लेकर मैं हाजिर हुआ हूँ आपके लिए एक नया video लेके। तो साथियों, चलते हैं बिना देरी किए हुए हमारी video में और सबसे पहले हम स्टाफ विंडो को लॉगिन करते हैं। तो साथियों, हम लॉगिन हो चुके हैं। लेफ्ट साइड में जो ऑप्शंस दिए हुए हैं वहाँ से हम हमारे फॉर्म में पहुँचेंगे। फॉर्म चूज़ करेंगे, एप्लीकेशन फॉर, और फिर नीचे फॉर्म में चूज़ करके यहाँ से ये ऑप्शन आ रहे हैं, इनमें से अप्लाई फॉर ACP, यहाँ क्लिक करके हम हमारे फॉर्म में पहुँचते हैं। तो साथियों, ये देखिए हमारा फॉर्म यहाँ पे ओपन हो चुका है। हमने फॉर्म जो है वो फिलअप कर दिया है। और साथियों, फॉर्म फिलअप करने के बाद में सारे डिटेल्स डालने के बाद में और फाइनल सबमिट करने से पूर्व की जो स्थिति जो है या प्रोसेस जो क्या करनी है वो मैंने पूर्व video में बताया था कि यहाँ पे एक ऑप्शन आता है अपडेट का या सेव का। यहाँ से हमें समस्त जानकारियों को अपडेट या सेव करना है। उसके बाद में हमें फाइनल सबमिट करना है। तो अपडेट करने के बाद में एक बार हम print लेते हैं, यहाँ से राइट साइड में यहाँ से print लेके देखते हैं कि हमारी डिटेल्स जो हैं वो सारी सही फिलअप हुई है या नहीं हुई है। और वहाँ से हम हमारे जो डॉक्यूमेंट या अटैचमेंट जो हमने अपलोड किए हैं वो भी हम अच्छी तरह से चेक कर लेंगे। तो साथियों, देखते हैं मेरा फॉर्म जो है वो फाइनल सबमिटेड है। फाइनल सबमिट मैंने कर दिया। यहाँ पे अपडेट या सेव का ऑप्शन जो आता है वो नहीं आ रहा है। तो साथियों, एक बार देखते हैं राइट साइड में ये ऊपर जो print ऑप्शन है यहाँ से हमारा print आ रहा है या नहीं आ रहा है। देखते हैं साथियों, ये print जो है यहाँ पे जो print प्रीव्यू दिखाना चाहिए ये नहीं दिखा रहा है। एक दो रोज़ पहले जब हम ACP के फॉर्म ऑनलाइन कर रहे थे उस टाइम पे जैसे ही print ऑप्शन को क्लिक कर रहे थे यहाँ पे print प्रीव्यू हमारा दिख रहा था और इसे हम print कर कर रहे थे। तो साथियों, इसमें क्या करना है, इसमें आपको ज़्यादा प्रॉब्लम में आने की या परेशानी में आने की ज़रूरत नहीं है। इसमें आपको या तो एक दो दिन वेट कर लेना है। ये जो प्रॉब्लम है वो शाला दर्पण स्टाफ विंडो की जो साइट है उसमें कुछ टेक्निकल इश्यूज चल रहे होंगे, उसकी वजह से ये कर रहा होगा। तो इसमें आप एक दो दिन या तो वेट कर सकते हैं या आपको क्या करना है, यहाँ से जैसे यहाँ जो ऑप्शन आता है वहाँ से अपडेट करिए और अपडेट करने के बाद में आप एक बार से दोबारा इसी फॉर्म में आके यहाँ से ऊपर से आप एक एक करके सारी जानकारी चेक करते जाइए। एनआईसी कोड यहाँ लिखना नहीं है, अगर आप मॉडल स्कूल के हैं तो यहाँ पे पूर्व विद्यालय का लिखना, नहीं तो नहीं। यहाँ से मेन जो चीज़ें आपको चेक करनी है वो डेट वगैरह जो है वो डिजिट आपने डालने हैं वो सारे चेक करने हैं, जैसे कार्यग्रहण की तिथि और कार्यग्रहण के रेस्पॉन्स में आपने जो अटैचमेंट यहाँ पे डाला है, यहाँ से व्यू अटैचमेंट करके वो अटैचमेंट यहाँ से हम देख लेंगे। तो साथियों इस प्रकार से आपके सामने आपका जो अटैचमेंट आपने यहाँ पे अपलोड किया वो सामने आपके हो जाएगा, शो हो जाएगा। तो हम चेक कर लेंगे कि हमारा जो अपलोडेड जो अटैचमेंट है वो हमने सही अपलोड किया है या नहीं है। अगर नहीं कि सही नहीं हुआ है तो यहाँ से दोबारा से चूज फाइल करके और यहाँ से हम हमारे लैपटॉप पीसी या कंप्यूटर में जाके हमारी फाइलों में जाके यहाँ से फाइल चूज कर सकते हैं। ठीक है साथियों, तो इसी प्रकार से आगे चलते हैं। स्थायीकरण की तिथि भी चेक कर लेंगे और यहाँ से व्यू अटैचमेंट से ये भी चेक कर लेंगे, संवर्ग चेक कर लेंगे। ये डिटेल्स हमारे क्वालिफिकेशंस की आ रही हैं। और साथियों नीचे सेवाकालीन पदोन्नति का विवरण यहाँ पे यस रखना है और यहाँ भी यस रखना है। देखिए साथियों अभी कंफ्यूज नहीं होना आपको, यहाँ नो हो रखा है, ये फॉर्म मैंने अपडेटेड कर रखा है तो यहाँ पे नो आ रहा है, बल्कि यहाँ हम यस रखेंगे तो ये डिटेल्स जो है यहाँ पे यहाँ से हाइड होंगी। तो यहाँ यस किया हुआ है, इसमें इसमें भी यस किया हुआ है। जो चयनित या वरिष्ठ वेतनमान का जो विवरण यहाँ पे देना है इसमें भी यस किया हुआ है। और ये जो पुनर्रचित वेतनमान सत्रह वाला जो विवरण देना है उसमें यहाँ हमने नो किया हुआ है, तो यहाँ पे कंफ्यूज ना हो। और यहाँ हमने जो डिटेल डाली है 2017 के पे फिक्सेशन की, वो डिटेल आप एक बार चेक कर लेंगे और अटैचमेंट भी आप देख लेंगे। उसके बाद में आवेदित ACP का विवरण ये आपको अच्छी तरह से देख लेना है। प्रकार जो है नौ वर्षीय है आपका और डेट जो आपकी है वो आप अच्छी तरह से देख लें। वेतन आयोग सेवंथ है ही, यहाँ पे ए डेस आएगा, कुछ भी नहीं आएगा ड्रॉप डाउन से। और जो आपकी ग्रेड है इलेवन इलेवन, यहाँ ये आपको अच्छी तरह से देख लेना है। उसके बाद में आ, ये जो है बच्चों वाली डिटेल जो आपको देखनी है वो अच्छी तरह से बच्चे का नाम और डेट ऑफ बर्थ आप देख लें। जितने भी बच्चे आपके हैं एक या दो, उनकी डिटेल आप अच्छी तरह से डालेंगे। और उसके बाद में ये चूज फाइल से यहाँ से अटैचमेंट व्यू करके हम हमारे फॉर्म को अपनी तरफ से यानी कि सेल्फ वेरीफाइड एक बार कर लेंगे। उसके बाद में इधर जो एक बटन आता है फाइनल सबमिट, उसको क्लिक करके हम हमारा फाइनल सबमिट ओटीपी के माध्यम से कर लेंगे और हमारा जो फॉर्म है वो सेव्ड हो जाएगा। तो साथियों ये जो print का ऑप्शन है उसमें ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसका दूसरा जो ऑप्शन है मैं आपको बता देना चाहता हूँ साथियों कि जहाँ से हम हमारे फॉर्म को अप्रूव करवाते हैं, हमारा फॉर्म जो है पीओ के यहाँ, हमारे DDO के यहाँ फॉरवर्ड हो चुका होता है और वहाँ से हमारा फॉर्म अप्रूव होता है और आगे के लिए वो फॉरवर्ड होता है। तो हम हमारे DDO से बात करके या हमारे DDO के यहाँ, पीओ के यहाँ जो शाला दर्पण प्रभारी या कनिष्ठ सहायक या जो भी ऑनलाइन प्रभारी हैं उनसे बात करके जो कि अपने शाला दर्पण स्टाफ आईडी के सॉरी स्कूल आईडी के माध्यम से लॉगिन करके वो हमारे फॉर्म को अप्रूव करते हैं वहाँ से फॉर्म अप्रूव में जाके, तो उनको बोल के हम वहाँ से अपने DDO के शाला दर्पण आईडी लॉगिन से हम हमारा फॉर्म का जो print है वो ले सकते हैं। तो उसकी प्रोसेस इस प्रकार से है, हम एक बार देखते हैं DDO की शाला दर्पण आईडी को लॉगिन होते हैं।
साथियों, हम DDO की शाला दर्पण स्कूल आईडी में लॉगिन हो चुके हैं। यहाँ से ये जो स्टाफ ऑप्शन है यहाँ क्लिक करेंगे और जैसे ही स्टाफ ऑप्शन क्लिक करेंगे यहाँ में हमारे सामने नए ऑप्शन आएंगे। यहाँ जो ये ऑप्शन आ रहे में से फॉर्म अप्रूवल ये वाला जो ऑप्शन है यहाँ से हम क्लिक करेंगे और हमारे ACP को यहाँ से सर्च करेंगे। फॉर्म जो है यहाँ से ACP चूज़ करेंगे, अप्रूव की जगह यहाँ से पेंडिंग करेंगे और जैसे ही शो करेंगे ये कार्य जो है ये साथियों आपके पीओ के वहाँ जो शाला दर्पण प्रभारी या ऑनलाइन प्रभारी है वो करेंगे। तो मैं आपको एक बता रहा हूँ कि वहाँ से आप जो है print ले सकते हैं। तो ये देखिए आपके आपका जो फॉर्म है वो यहाँ से इस लिस्ट में से चेक कर लेंगे। मान लीजिए ये आपका फॉर्म है, ACP का फॉर्म आपके आपका जो है वो यहाँ DDO की शाला दर्पण आईडी पे शो हो रहा है। तो यहाँ से देखिए एप्लीकेशन आईडी जो ये दिया हुआ है ये आईडी नंबर आपका यहाँ पे शो होगा। यहाँ से इसे क्लिक करके हम हमारा print ले लेंगे। यहाँ से देखिए जैसे ही हमने क्लिक किया है ये जो है हमारे सामने प्रीव्यू जो वहाँ आना चाहिए था, हमारे शाला दर्पण की स्टाफ विंडो पे आना चाहिए था, वो यहाँ पे शो हो रहा है। तो यहाँ से हम इसका print ले सकते हैं। साथियों, इस प्रकार से ये आपके print लेने का जो प्रॉब्लम थी वो हल कर सकते हैं आप इस प्रकार से। और यहाँ से आप print के ऑप्शन में जा सकते हैं इस प्रकार से। तो इस video में बस साथियों इतना ही। अगर आप हमारे चैनल पे सबसे पहली बार आ रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस video में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो हमारे video को लाइक, शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। और साथियों, घंटी के बटन बटन को दबाकर आप अपने नोटिफिकेशन जो हैं वो भी ऑन कर लें ताकि हमारे नए video आपको मिल सके और नए video की नोटिफिकेशन आपके पास आ पाएँ। तो धन्यवाद साथियों, बाय बाय, टेक केयर।